Hello दोस्तों, welcome to my YouTube channel, myself doctor Soumya Dey. चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
दोस्तों आज हम एक बहुत ही कॉमन बीमारी के बारे में डिस्कस करेंगे जो चालीस साल के बाद आता है। उससे पहले भी आ सकता है लेकिन कॉमनली चालीस साल के बाद आता है। ये प्रॉब्लम है छानी का प्रॉब्लम है, जिसको हम मेडिकल टर्म में cataract बोलते हैं। इस बीमारी में हमारे आई का विज़न पावर कम हो जाता है, सब कुछ फेड फेड दिखता है, कुछ पढ़ने में बहुत ही दिक्कत आता है। अगर ये प्रॉब्लम बढ़ जाए तो लोग को पहचानने में भी दिक्कत आता है। इस बीमारी में हमारे कॉर्निया के ऊपर एक पतला लेयर जैसा हो जाता है, इसलिए विज़न क्लियर नहीं होता और देखने में बहुत ही प्रॉब्लम होता है और इसके साथ हेडेक का प्रॉब्लम भी आ सकता है। दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा एक अनोखे दवा के बारे में जो cataract को पूरी तरह से ठीक कर देता है। दोस्तों ये एक होम्योपैथी दवा है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है। दोस्तों इस दवा का नाम है Physostigma thirty. ये दवा cataract में बहुत ही अच्छा काम करता है और cataract यानी छानी को ठीक करने के बाद आई को क्लियर रखने में और विज़न को क्लियर रखने में बहुत ही मदद करता है। दोस्तों अब बात करेंगे इस मेडिसिन के डोजेस के बारे में। इस मेडिसिन को चार बूंद करके रात को खाने के बाद लीजिएगा और ऐसे ही तीस दिन तक कंटिन्यू कीजिएगा। अगर आप स्मोकर है तो मेडिसिन लेने के बाद आधे घंटे तक स्मोकिंग अवॉइड कीजिए। ये दवा लेने से पहले एक बार शुगर का जांच भी करवाना ज़रूरी है, क्योंकि डायबिटीज़ के वजह से भी छानी का प्रॉब्लम यानी cataract का प्रॉब्लम आ सकता है। अगर रिपोर्ट में शुगर ज़्यादा हो तो इसके साथ डायबिटीज़ का एक और दवा भी चल सकता है। उस दवा का नाम है सिजिजियम मदर टिंचर। इस दवा का डोज भी आपको डायबिटीज़ वाले वीडियो में मिल जाएगा। दोस्तों अब हम डिस्कस करेंगे एडिशनल एडवाइस के बारे में। मैं मेडिसिन प्रिस्क्राइब करने के बाद हर पेशेंट्स को ये सब एडवाइस देता हूँ। ये सब नियम पालन करने से दवाई को असर करने में कोई भी बाधा नहीं होता और दवाई अच्छे तरह से असर करता है और दवाई का कोई भी एडवर्स इफेक्ट भी नहीं होता। और दवाई बॉडी में काम करने के बाद यूरिन या पसीने से बॉडी से बाहर निकल जाता है। दोस्तों ये सब नियमों को ज़रूर पालन कीजिएगा। दिन में तीन से साढ़े तीन लीटर पानी ज़रूर पीजिएगा, इससे बॉडी हाइड्रेटेड रहता है और दवाई को भी असर करने में मदद मिलता है।
दवाई लेने से आधा घंटा पहले या आधा घंटा बाद कोई भी नशीली चीज़ नहीं लीजिएगा। हमेशा आधे घंटे के लिए नशीली चीज़ों को अवॉइड कीजिएगा। ये नियम पालन करने से बॉडी में दवाई का असर कम नहीं होगा। दवाई कभी भी हड़बड़ी में मत लीजिएगा। दवाई लेने के टाइम चेयर पे बैठ जाइएगा, धीरे मन को शांत करके दवाई लीजिएगा। अगर आपका दूसरा कोई और दवा भी चल रहा हो तो दोनों दवा के बीच एटलीस्ट पंद्रह मिनट गैप ज़रूर रखिएगा। अगर दवाई का टाइम कभी भी मिस हो जाए तो चिंता मत कीजिएगा, दूसरे टाइम में ज़्यादा दवा लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगले टाइम से दवाई के टाइमिंग का ध्यान रखिएगा। दोस्तों, अगर ये सब नियमों को आप अच्छे तरह से पालन करें तो दवाई बहुत ही अच्छी तरह से बॉडी में काम करेगा और कोई भी साइड इफ़ेक्ट्स नहीं होगा और आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट्स मिलेगा। दोस्तों, मैं पूरे नियमों का एक टेबल बना के पेश कर रहा हूँ। ये टेबल को आप स्क्रीनशॉट लेके भी रख सकते हैं। और अगर आपको समझने में कुछ परेशानी हो या कोई भी डाउट हो तो आप बेझिझक नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। दोस्तों, ये दवा का dose person to person vary भी करता है, इसीलिए कोई भी डॉक्टर के सलाह से ही इस दवाई को लीजिएगा। मैंने कॉमन डोज जो रैंडमली प्रिस्क्राइब होता है वो इस वीडियो में बता दिया है। अगर पर्सनलाइज्ड डोज चाहिए तो नीचे आपका उम्र और हाइट कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर cataract दोनों आई में हो और cataract बहुत ही मोटा हो गया हो तो operation is the best choice. इस दवाई को दो महीना लेने के बाद भी अगर cataract ठीक ना हो तो फेको सर्जरी करवा लीजिएगा। लेकिन अस्सी परसेंट केसेस में पहले महीने के अंदर ही फाइसोस्टिग्मा से cataract पूरी तरह से ठीक हो जाता है। ये दवाई कोई भी लोकल होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर में मिल जाएगा। अगर आपके लोकल होम्योपैथिक स्टोर आपके वहाँ पे ना हो या होम्योपैथी स्टोर में ये दवा ना मिले तो डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से आप डायरेक्टली ऑनलाइन बाय कर सकते हैं।